Hello everyone, welcome to BharatiyaIASInstitute and UPSC Toofan. So हमारा आज का लेक्चर है बजट। लेक्चर नंबर टू ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, इसमें छः पार्ट हो चुके हैं, ये पार्ट सेवन्थ है। तो आपको डिस्क्रिप्शन में या आपको हेडिंग इस तरीके से मिलेगी, बजट एल टू पी सेवन। इसका मतलब क्या है, ऑलरेडी छः पार्ट्स हो चुके हैं, तो आपका काम क्या है, वो छः पार्ट्स कंप्लीट करना। ये एल टू लेक्चर है, इसका मतलब लेक्चर वन भी हो चुका है, तो lecture one economic growth and economic development वो भी आपको पढ़नी है, ठीक है। हम जब तक प्रीलिम्स का एग्ज़ाम होता है या होने वाला होगा, जब जब तक हम करीब जाते हैं प्रीलिम्स के एग्ज़ाम तक, पूरी इकोनॉमी हम कवर करेंगे और इसमें से क्वेश्चंस आने ही आने हैं, because ये पूरा स्क्रैच टू स्काई लेक्चर है। रिमेंबर दिस पॉइंट। ऊपर ऊपर नहीं बोल रहा हूँ मैं, जितना भी बोल रहा हूँ एक्सटेंसिव और एलोबरेट वे में बोल रहा हूँ, तो with facts, with concept, with analysis ये पूरी चल रही है। अगर आप वीडियोस देखेंगे आपको वहाँ पे पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए आज हम पढ़ते हैं थोड़े टर्मिनोलॉजीज जो कि हमें इम्पॉर्टेंट होंगे जब बजट समझने के लिए, ठीक है। अब बीस दिन के बाद बजट आने ही वाला है, सो बजट के पूरे अगर पार्ट्स कर लेते हैं तो आपका प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग बजट का होगा। बजट के वीडियो कैसे भी हम करेंगे, so that is anyhow part of our topics only, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं हम। उससे पहले एक small thing that I want to tell, UPSC CSE की mentorship, Long term mentorship और PSIR Long term test series या उसकी mentorship अगर आप लेना चाहते हैं तो आप one to one demo sessions मेरे साथ कर सकते हैं। सो मेरा नंबर है nine seven zero one double seven two one eight seven. अगर आप ये नंबर पे मैसेज या व्हाट्सअप करते हैं तो मैं आपसे कनेक्ट करूंगा और हम वो डेमो सेशन करेंगे। अगर आपको वहाँ पे डेमो सेशन में आपके शेड्यूल के हिसाब से, आपके जो भी लर्निंग लेवल्स के हिसाब से अगर वो फिट होता है तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आपको एक Strategy और वे फॉरवर्ड भी आराम से मिलेगा वो चीज़ों को अप्रोच करने के लिए, ठीक है। चलिए आज हम पढ़ने वाले हैं Financial year क्या है, Assessment year क्या है, Advance tax किसे कहते हैं, Self-assessment tax किसे कहते हैं, टैक्स Deduction एट सोर्स किसे कहते हैं, Total tax का मतलब क्या है, Exemption वर्सेस Deduction, ये कैटेगरीज क्या होते हैं। ओके चलो, Financial year हमारे कंट्री में Financial year April first to March thirty first बताया जाता है। April first to March thirty first most of the countries में ये Financial year का मतलब है April first to March thirty first. Calendar year का मतलब होता है जनवरी टू दिसंबर। एग्रीकल्चर ईयर भी होता है जो कि जुलाई टू जून कहा जाता है, एग्रीकल्चर ईयर, because जुलाई से ही वो फिर राइस क्रॉप आती है, फिर खरीफ सीजन, रबी सीजन, फिर जैद, फिर वो साइकिल चलती है। तो एग्रीकल्चर का जुलाई टू जून होता है, कैलेंडर ईयर जनवरी टू दिसंबर होता है और हमारा Financial year होगा अप्रैल टू मार्च।
ठीक है। Assessment year का मतलब है दी Financial year के बाद का जो ईयर होता है उसे हम बोलेंगे Assessment year. Financial year के आगे वाला मीन्स फ्यूचर का जगह ईयर जो होता है, फ्यूचर Financial year या नेक्स्ट Financial year, उसे हम बोलेंगे Assessment year. ठीक है, इसे मैं थोड़ा आराम से बोल दूंगा आपको so that it becomes very easy for you to understand. यहाँ पे देखिए एक चीज, ओके, बेसिकली टैक्स तो हम सब बनते हैं, ऑब्वियसली आप तो नहीं बनेंगे, स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, तो हम तो टैक्स बनते हैं। तो हमारा जो सीए होता है, तो पहली बात 2022-2023 का टैक्स मैं बना या नहीं बना, this is the important question. So 2022 का मतलब है अप्रैल फर्स्ट से लेके मार्च थर्टी फर्स्ट 2023 में मैं कितना भी कमाया हूँ उसका मुझे, उसके ऊपर जो भी टैक्स लगता है वो टैक्स मुझे भरना पड़ेगा। ठीक है, ये हो गया मेरा टैक्स ईयर। तो जब आपका सीए कैलकुलेट करता है टैक्स, तो वो आपको एक डॉक्यूमेंट नहीं देता है, 2022-23 की डॉक्यूमेंट ही नहीं देता है, वो 23-24 की भी डॉक्यूमेंट देता है आपको, ये भी एक देता है। तो गवर्नमेंट ऑलरेडी ये पूछ लेती है हमारे से कि आगे आप कितना टैक्स बन सकते हैं या बनने वाले हैं। ये इसलिए किया जाता है बेसिकली गवर्नमेंट को भी जब बजट वो रखते हैं, ठीक है, फ्यूचर में या नेक्स्ट अभी फरवरी में बजट रखते हैं, तो गवर्नमेंट को पता चलेगा कि ठीक है फ्यूचर में इतना लोगों ने कमिट किया है तो इतना तो आएगा, तो उस हिसाब से किस तरह के एलोकेशंस हम कर सकते हैं। सो गवर्नमेंट हमारे पास से भी एक प्रेडिक्शन ले लेती है कि हम आगे कितना टैक्स बन सकते हैं या बनने वाले हैं। This is very important point, ठीक है, I guess you got this point. तो यहाँ पे देखिए आप 2022-23 का तो मैं टैक्स बन देता हूँ, 23-24 का मतलब क्या है, अप्रैल फर्स्ट 2023, मार्च थर्टी फर्स्ट 2024, राइट और रॉन्ग। अभी तो मार्च आया नहीं, तो मैं ऑलरेडी जब 2022 में जब मैं टैक्स बन रहा था 22-23 का, ठीक है, जब मैं बन रहा था तो मेरे सीए ने ये साल का भी ऑलरेडी प्रेडिक्शन दे दिया था कि इतना आप बनने वाले हैं। तो इससे गवर्नमेंट को पता चलेगा कि नेक्स्ट ईयर इतना पैसा उनको आने वाला है। So that's why Financial year, the current year को हम बोलेंगे Financial year, ठीक है, उसके बाद का जो भी ईयर होता है उसे हम बोलेंगे Assessment year, ठीक है, याद रखिए ना। उसके बाद में Advance tax, ये क्या होती है advance tax? Okay, salaried taxpayers with other sources of income like interest income, like interest income, जैसे कि sovereign gold bond scheme होती है गवर्नमेंट की, तो यहाँ पे आपको छः महीने में इंटरेस्ट मिलेगा या एनुअली आपको इंटरेस्ट मिलेगा। इस तरीके से बहुत सारे स्कीम्स गवर्नमेंट के होते हैं या प्राइवेट स्कीम्स भी होते हैं। ओके, तो वो इंटरेस्ट इनकम से, इंटरेस्ट से भी इनकम जनरेट होती है अपने को, राइट और रॉन्ग? यस। सो जो भी सैलरी टैक्स पेयर्स है जिसके पास अदर सोर्सेस ऑफ इनकम है, मतलब क्या है, मैं विप्रो में काम कर रहा हूँ तो मुझे महाना तीस हज़ार रुपये आ रहे हैं, तो मैं पहले ही एक जगह इन्वेस्ट करा था, वहाँ से मुझे एक हज़ार रुपये इंटरेस्ट आ रहा है, तो अभी मुझे दो सोर्सेस ऑफ इनकम हो गए, राइट। एक तो है विप्रो की एम्प्लॉयमेंट जो कि हर महीना आएगी, मैं पिछले कभी इन्वेस्टमेंट करा था और वहाँ से मुझे एक हज़ार रुपये इंटरेस्ट आ रहा है, तो ये हर महीना ये एक इनकम हो गई मेरी और हर महीना ये एक इनकम हो गई मेरी, राइट। सो जो सैलरी टैक्स पेयर होते हैं जिसकी इनकम दूसरे सोर्सेज से भी आती है, जस्ट लाइक इंटरेस्ट इनकम, अगर and your tax liability for the financial year exceeds rupees ten thousand rupees, तो उनको बनना पड़ता है Advance tax। अगर मैं गवर्नमेंट को टैक्स बन रहा हूं दस हज़ार से ऊपर, मेरी लायबिलिटी टू द गवर्नमेंट कितनी है, दस हज़ार से ऊपर मैं गवर्नमेंट को टैक्स बन रहा हूं, तब मुझे Advance tax भी भरना पड़ेगा, क्योंकि मैं इंटरेस्ट से भी टैक्स, इंटरेस्ट से भी मैं कमा रहा हूं। Getting my point here? I hope this is clear. So advance tax हम देख लिए। अभी हम देखेंगे Self-assessment tax, इसे हम फॉरगॉटन टैक्स भी कहते हैं। आपने, आपको बहुत सारे सोर्सेस ऑफ इनकम हैं, आपकी इनकम के ऊपर इनकम टैक्स लगेगा, अगर आपका बिजनेस रहा तो प्रॉफिट के ऊपर आपको कॉर्पोरेट टैक्स लगेगा, या आप कुछ मैन्युफैक्चर कर रहे हैं तो फिर आपको वहाँ पे जीएसटी लगेगा। तो आपकी एक्चुअली एक इंसान की टैक्स लायबिलिटी कितनी भी हो सकती है, बट अलग-अलग फॉर्म में। बेसिकली बोलने का मतलब ये है, जहाँ जहाँ से आप इनकम कमा रहे हैं वहाँ वहाँ पे गवर्नमेंट ने टैक्स लगा रखा है। अगर मैं इनकम से, सैलरी से इनकम कमाता हूँ तो इनकम टैक्स लगेगी, अगर मैं बिजनेस से पैसे कमाता हूँ तो फिर मुझे कॉर्पोरेट टैक्स लगेगा, अगर मैं प्रोडक्ट या सर्विस बेचता हूँ तो मुझे जीएसटी लगेगा, ठीक है। अगर मैं सिक्योरिटीज़ खरीदता हूँ तो मुझे सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स लगेगा। सो जहाँ जहाँ से आप इनकम एक्चुअली जनरेट करते हैं, गवर्नमेंट ने वहाँ वहाँ पे, आ, टैक्स लगा रखा है। मतलब क्या है, एक इंसान सिर्फ, आ, पैसे ही नहीं कमाता है, राइट, तो वो इन्वेस्टमेंट भी करता है। तो मुझे विप्रो से सैलरी आ रही है या टीसीएस से मुझे सैलरी आ रही है, दिस इज फाइन, बट अलग-अलग इन्वेस्टमेंट के वजह से मुझे अलग-अलग जगह से भी इनकम आ रही है, इसलिए मुझे वहाँ पे भी टैक्स भरना पड़ेगा। तो मतलब एक इंसान एक ही टैक्स पे कर सकता है, जैसे कि मेरे बड़े भैया वो एक ही टैक्स पे करते हैं क्योंकि उनकी जो सैलरी आती है सैलरी पे बनते हैं। अब जैसा कि मैं हूँ, मैं फ्रीलांसर काम करता हूँ, तो कभी वो इंस्टीट्यूट में पढ़ाऊँगा, कभी वो इंस्टीट्यूट में पढ़ाऊँगा, कभी खुद का इंस्टीट्यूट भी है, कभी एक, अ, स्कीम में मैंने डाल रखा है, तो फिर मुझे चार जगह से इनकम आ रही है। तो जब मुझे चार जगह से इनकम आ रही है तो गवर्नमेंट में बोलेगी भाई तुम चार जगह से कमा रहे हो तो फिर मुझे तो कुछ देना पड़ेगा ना, ऐसा। तो गवर्नमेंट ने बेसिकली जहाँ जहाँ से इनकम जनरेट होती है वहाँ वहाँ पे टैक्स लगा रखा है। अगर मैं भूल जाता हूँ, सपोज मेरे चार पाँच इन्वेस्टमेंट्स हो चुके हैं और चार पाँच इनकम सोर्सेस हैं मेरे, मैं दो तीन, आ, जगहों का ही कैलकुलेट करके सोर्सेज ऑफ इनकम मैं टैक्स बन दिया, मैं भूल गया कि अरे ये जगह से मुझे टैक्स बनना था, मैं नहीं बना।
तो हम इसको बोलते हैं हम Self-assess, मीन्स खुद का खुद असेस करना है। आपने जितने सोर्सेज से इनकम कमाई है वो सोर्सेज से आपने टैक्स बने हैं या नहीं बने हैं, उसे ही बोलते हैं हम Self-assessment tax। मतलब क्या है, फॉरगॉटन टैक्स, मैं भूल गया था। Okay, tax deduction at source, tax deduction at source basically ये चलता है। Tax deduction at source very important है, ये समझना भी बहुत ज़रूरी है इसे। Tax deduction एट सोर्स क्या होता है, राइट? तो यहाँ पे देखिए, ये टैक्स बेसिकली जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं, जैसे कि कॉरपोरेट में काम करते हैं, कंपनीज में काम करते हैं, जो भी ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं, तो उनको आएगी इनकम, और वो अगर इनकम के टैक्स टैक्स रेट ब्रैकेट में पड़ते हैं तो वो बनेंगे इनकम टैक्स। तो वो इनकम टैक्स बनेंगे, जिसे हम एब्रीवेटेड फॉर्म में IT बोलते हैं, इनकम टैक्स। ये जो ऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स होते हैं, जो प्रॉपरली एक एम्प्लॉयर के लिए काम करते हैं, tax deduction at source basically unorganised workers को रिलेट होता है। ओके, इनफॉर्मल सेक्टर में जो काम कर रहे हैं उनके ऊपर ये लगता है। जो फ्रीलांसिंग करते हैं मेरे जैसे, उनके ऊपर लगता है। मैं ये तो ये तीन भी कैटेगरी में आता हूँ, because freelancer itself they are what, organise और इनफॉर्मल में ही काम करते हैं। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे मैं सालाना आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन या चार इंस्टीट्यूट है। मैं यहाँ पे एक बैच लूँगा इकोनॉमी का, यहाँ पे लूँगा PSIR का, यहाँ पे लूँगा इकोनॉमी का, यहाँ पे लूँगा PSIR का। तो यहाँ पे तीन महीने पढ़ाऊंगा, यहाँ पे तीन महीने, यहाँ पे तीन महीने, यहाँ पे तीन महीने, तो मेरे एक साल हो जाएंगे इस तरीके से, ठीक है। अब जब भी, अब मैं ए इंस्टीट्यूट के लिए मैं जब भी पढ़ाया हूँ तो वो लोग मुझे ऑब्वियसली पेमेंट तो करना है, तो मेरे वो बड़े से मेरे वो पूरे साल के एम्प्लॉय एम्प्लॉयर नहीं होते ना, पूरे साल के मेरे ओनर तो नहीं होते कि उन्होंने मेरे साल भर इकट्ठा, साल भर मेरी पूरी सैलरी इकट्ठा करके कितना टैक्स में बनना है, कितना टैक्स मुझे एग्जेम्प्ट मिलेगा, कितना टैक्स की मुझे लाइबिलिटी है, वो तो नहीं करेंगे। तो उन, उनको क्यों मैं, वो लोग तो करेंगे कि मैं हम क्यों बर्डन करना, ठीक है, ये बंदे का इतना है सो हम पूरा साल का क्यों करके देना इनको, तो पेमेंट दे देते हैं, भाई क्या भी कर लो, आपका पेमेंट है, आप ही बन लो। इसी तरीके से बी इंस्टीट्यूट भी क्या करता है, मेरा बैच हो गया, मुझे क्रेडिट हो जाएगा पैसा, यहाँ पे भी यहाँ पे भी।
तो ये लोग तो मुझे कैसा भी ऑनलाइन ट्रांसफ़र करते हैं, बैंक ट्रांसफ़र करते हैं, तो इनको ज़रूरी ये हो जाता है कि वो मेरा जो भी सैलरीज पेमेंट या पेमेंट कर रहे हैं टू द एजुकेटर्स, वो गवर्नमेंट को बताते हैं, क्योंकि वो उनके एक्सपेंडिचर में आएगा, राइट। तो एक्सपेंडिचर जितना आप बताएंगे उतना आपके ऊपर टैक्स कम लगेगा, ठीक है। अगर आप सौ रुपये कमा रहे हैं तो आप गवर्नमेंट को बोलेंगे देखो भाई अस्सी रुपये में मुझे तरकारी लाने या मीट लाने या एम्प्लॉयज़ को देने सौ रुपये मेरे पास आए, अस्सी रुपये तो मैं ये सब चीज़ों में दे दिया, बीस रुपये मेरा प्रॉफिट है, तो बीस रुपये का लगेगा ना। अगर आप एक्सपेंडिचर नहीं बताएंगे तो फिर आपको टैक्स बढ़ जाएगा, राइट। इसलिए ये लोग तो बता देंगे कि देखिए हम तो इनको इतने पैसे दे दिए, ये हमारा एक्सपेंडिचर है, तो उनकी लायबिलिटी तो ख़त्म हो गई, तो वो अपने जितने में उनको रेवेन्यूज आते हैं उसमें मेरा एक्सपेंडिचर भी लिख देंगे। गवर्नमेंट को ये पता चल गया कि मेरे पास पैसे आ गए, ओके। अब गवर्नमेंट ये देखती है कि भाई इसके पास तो पैसे आ गए और ये तीन लाख से ज़्यादा भी कमा रहा है सालाना, तीन लाख से ज़्यादा कमा कर भी ये नहीं बन रहा है, गवर्नमेंट को पता चल जाएगा, अपने को नोटिस आ जाएगी, बिकॉज ये लोग पूरे पैन नंबर लेंगे मेरा, मेरे पैन नंबर से पूरे बैंक अकाउंट्स लिंक्ड होते हैं, ठीक है। तो मेरे पैन नंबर बैंक्स को भेजते हैं, भाई इनका कहाँ कहाँ पे अकाउंट है, तो उनको ये पता चल जाएगा कि ये बंदा, ओके, पैन कार्ड से पता चलेगा ये बंदा ये साल में पाँच लाख कमाया, बट गवर्नमेंट को पैसे नहीं आया, तो गवर्नमेंट मुझे नोटिस भेजती है, मेरे ऑब्वियसली बैंक पे जो एड्रेस होगा वो एड्रेस पे मुझे नोटिस आएगी, ठीक है। तो गवर्नमेंट इस तरीके से कैच करती है जो भी टैक्स पे नहीं करते हैं। एक से दो बार, मैं तो छोटा मोटा आदमी हूँ तो ऑब्वियसली मुझे नोटिस नहीं आएगा, बिकॉज उतने ज़्यादा हमारे पास इनकम टैक्स का उतनी ज़्यादा स्टाफ है ही नहीं कि छोटे मोटे चीज़ों को पकड़ें। वो तो विजय माल्या जैसे लोगों को ही नहीं पकड़ सक रहे हैं, तो उतने बड़े बड़े स्कैम्स में वो इंगेज है, करोड़ रुपीस का जो भी होता है प्रॉब्लम्स वहाँ पे वो रहते हैं, तो हज़ारों में क्या ही वो आके मुझे पूछेंगे, राइट। तो ये basically lack of man power बोलते हैं, या तो टेक्नोलॉजी भी ऐसी नहीं है कि मुझे पकड़ सकें, ओके, ऐसे ऑटोमेटेड टेक्नोलॉजी नहीं है कि मैं पैसे नहीं बना मेरे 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 को मेल आ गया, ऐसा भी नहीं है। तो टेक्नोलॉजी भी यहाँ पे नहीं है, गवर्नमेंट के पास स्टाफ भी नहीं है, तो हमारे जैसे लोग वैसे ही बच जाते हैं। आपके भी घर में कोई कंस्ट्रक्शन काम करते होंगे, रियल एस्टेट में काम करते हो, तो वो टैक्स तो बनेंगे नहीं ऑब्वियसली। चलिए वो पार्ट अलग है, हम सोसाइटी में रहते ही वैसे हैं, तो जो चल रहा है सिस्टम चला रहे हैं। ए बी सी डी, तो ये चार इंस्टीट्यूट में मैं काम करा, ये चार इंस्टीट्यूट वाले मुझे पेमेंट करे, पेमेंट करके गवर्नमेंट को बता दिए देखिए भाई हमारा एक्सपेंडिचर ये ये है, हमारे इतने प्रॉफिट्स हैं, मेरे पास पैसे आ गए, ठीक है। अब मैं बनूं या नहीं बनूं मेरी मर्जी, क्योंकि मेरे को तो पता है गवर्नमेंट मुझे आके नोटिस देना दस हज़ार रुपये नहीं बने आप, पचास हज़ार रुपये नहीं बने आप, ये नहीं पूछेगी, गवर्नमेंट के पास उतना टाइम ही नहीं है।
तो गवर्नमेंट क्या करिए अब, भाई हम जैसे लोग तो बन ही नहीं रहे हैं, आई विल पे, मैं बनता हूँ बट मैं सिर्फ एग्जाम्पल दे रहा हूँ, हम जैसे लोग तो बन ही नहीं रहे हैं। तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो एम्प्लॉय कर रहा है, ओके, जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हमें तीन महीने के लिए ऐसा हायर करता है, गवर्नमेंट ने इनको क्या कहा है, जब भी आप पेमेंट कर रहे हैं तो आप उनके पेमेंट में से दस हज-, दस परसेंट या चौदह परसेंट निकाल के उनको दीजिए, निकाल के उनको दीजिए, और जो निकालते हैं पैसे वो दस पंद्रह परसेंट वो हमें बंद दीजिए, क्योंकि हमारे जैसे ऐसे लोग हैं कि पैसे पूरे ले रहे हैं और टैक्स ही नहीं बन रहे हैं, क्योंकि टैक्स कहाँ कहाँ से पैसे आ रहा है गवर्नमेंट को भी पता नहीं है, और गवर्नमेंट के पास उतना टेक्नोलॉजी उतना वर्कफोर्स है ही नहीं कि पता करें हम जैसे छोटे लोग। इस तरीके से गवर्नमेंट के पास रेवेन्यूज भी कम हो रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने क्या किया है यहाँ पे, इनको ये बोला है कि आप कट करके दो। इसका मतलब क्या है, जहाँ पे सोर्स, सोर्स से जहाँ पे इनकम जनरेट हो रही है वहीं पे ही टैक्स डिडक्ट करके हमें दिया जा रहा है। That is called as tax deduction at source. That is called as what? Tax deduction at source. I guess this is all clear to you. इसलिए मैं प्रॉपर समझाता हूं क्योंकि हर चीज आपको समझ में आए। अगर आपको लेक्चर फास्ट दिख रहा है, अगर आपको थोड़ा बहुत ऊपर से जा रहा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मेरे मेल आईडी वहाँ पे डिस्क्रिप्शन मेंशन है, व्हाट्सअप मेंशन है, आप वहाँ पे मुझे डाउट्स पूछ सकते हैं, मैं आपको ऑडियो मैसेज भेज दूंगा, आपको बेहतर तरीके से बताना, आ, की कोशिश करूँगा। अगर बहुत सारे लोग बोलते हैं ऐसा तो मैं उसके ऊपर और एक वीडियो भी बना दूंगा। बट मेरा एक सजेशन ये है, आप जब भी आपको लेक्चर में प्रॉब्लम होती है तो आप उसको एक से दो बार तीन बार देखिए, क्योंकि इकोनॉमी ऐसी चीज़ है एक बार में समझ में नहीं आती। ये मैं हमेशा बोलता हूँ, आप इसको तीन से चार बार पढ़िए, आप परफेक्ट हो जाएंगे। This is very important, getting my point. चलिए, सो टैक्स डिडक्शन एक सोर्स हम देख लिए हैं। अब है हमारा Total tax. Total tax ऐसा टैक्स होता है आपकी इंटायर इनकम जितनी भी आती है अगर आप उसके ऊपर बनेंगे, आपकी पूरी पूरी इनकम मीन्स इन्वेस्टमेंट से, सिक्योरिटी से, आपकी इनकम से, सैलरी से, पूरी इनकम के ऊपर जितना भी आप टैक्स बनते हैं वो है total tax. Total tax income tax बहुत सेम नहीं होते हैं my dear students. Income tax income पे लगता है, Total tax मतलब क्या है, अगर एक इंडिविजुअल के बहुत सारे इनकम सोर्सेस है तो बहुत सारे इनकम सोर्सेस पे वो जितना भी टैक्स बन रहा है तब वो Total tax. तो मैं मुझे अगर आप मुझे मिलके पूछें आ, भाई अभी तो टैक्सेस कितना बना, IT कितना बना, इनकम टैक्स कितना बना, तो मैं बोलूँगा भाई एक अस्सी हज़ार तक इनकम टैक्स बना। कोई और बंदा को पता है कि मुझे बिजनेसेस भी है, मेरे इन्वेस्टमेंट भी है, तो वो मुझे पूछेगा तेरा Total tax कितना हुआ, तेरा Total tax कितना हुआ। मतलब क्या है, वो पूछना ये चाहता है कि मैं एक्चुअली जितने भी मेरे इनकम सोर्सेस है उन पूरों से मैं कितना कमा के कितना, तो मैं बोलूँगा दो लाख तक गए रे मेरे, उतना तो बना मैं ऐसा। तो Total tax अलग होता है, IT अलग होता है, रिमेंबर दिस पॉइंट।
ठीक है, अब क्या है एग्जम्पशंस एंड डिडक्शंस, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यहाँ पे एक फंडा है, आपको सुनना और समझना बहुत बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ें ही आपको, अ, एग्जाम में एज देंगी compare to other students. ठीक है, अब ले लेते हैं मिस्टर एक्स। मिस्टर एक्स हम ले लेंगे। इनकी सैलरी है महाना पचास हजार, इनकी सैलरी है महाना पचास हजार। तो आप समझ सकते हैं ट्वेल्व फाइजा अगर हम इसको करें तो ये होगी साल की छह लाख। तीन लाख से ऊपर जो भी कमा रहे हैं गवर्नमेंट के सा-, हिसाब से उन्हें टैक्स भरना है। तो मिस्टर एक्स तो तीन लाख से ज़्यादा कमा रहे हैं, तो ये तो छह लाख कमा रहे हैं, तो इनको तो टैक्स भरना है। चलिए let us suppose tax एक लाख है, कितना है टैक्स? एक लाख है। अब यहां पे ये फंडा आता है, क्या इनको ये एक लाख पूरे बनने चाहिए या कुछ गवर्नमेंट यहां पे रिलीफ देती है? क्योंकि गवर्नमेंट का एक मुद्दा क्या है, सबको फूड देना, क्लॉथिंग देना, शेल्टर देना, ट्रांसपोर्ट देना, ओके, कम्युनिकेशन देना, ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन देना, फुटवेयर देना, एजुकेशन एक्सपेंसेस देना, पेंशन गवर्नमेंट समझती है पेंशन, और एक है इंश्योरेंस। देखिए ये पूरे आते हैं, गवर्नमेंट चाहती है कि हर इंसान के पास, हर इंडियन सिटीजन के पास, हर भारतीयंस के पास ये हर चीज होनी चाहिए, ये सोशल सिक्योरिटी होनी चाहिए। ओके, सो थोड़े अभी यहां पे एक बात समझिए, पेंशन और इंश्योरेंस, आप ये दो चीज देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। लोग नहीं समझते हैं कि इंपॉर्टेंट है नहीं है, बट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। बट बेसिकली यहाँ पे होता क्या है, अगर गवर्नमेंट समझती है कि इंश्योरेंस और पेंशन लोग लें क्या, तो गवर्नमेंट चाह रही है कि इंश्योरेंस और पेंशन गवर्नमेंट चाह रही है कि लोग लें, ले रहे हैं क्या। Government wants that people should take insurance and pension. But यहां पे प्रॉब्लम क्या है, ये खाली इन्वेस्टमेंट्स हैं, ये खाली क्या है, इन्वेस्टमेंट्स है। मतलब क्या है, इंश्योरेंस को सालाना आप एक पच्चीस हजार बनेंगे, पेंशन में आप सालाना एक पच्चीस हजार कंट्रीब्यूट करेंगे, तो आपकी एक महीने की सैलरी इंश्योरेंस और पेंशन में चले जा रही है, जो कि आपको पता ही नहीं है कि वो यूज होगा कि नहीं होगा कि, क्योंकि आपकी अभी मेंटालिटी ऐसी है as a adult, as a youth, आप ये समझते हैं कि ये दो इंपॉर्टेंट नहीं है। सो बहुत सारे लोग अभी भी आपके फादर को पूछिए आपका इंश्योरेंस करे क्या बोल के पूछिए, नो। आपके फादर को पूछिए आपका पेंशन करे क्या, नहीं। तो आप समझ सकते हैं आपके फादर कितना ज़्यादा ध्यान देते हैं इंश्योरेंस और पेंशन पे। और ये तो और सीवियर हो जाती है जब आपके फादर बिजनेसमैन होते हैं, वो तो लेंगे ही नहीं इंश्योरेंस और पेंशन। हाँ क्या करना है बोले ऐसा। तो मतलब क्या है, बहुत सारे लोग इंश्योरेंस पेंशन उनकी सैलरी आने के बाद भी नहीं लेते हैं। तो गवर्नमेंट चाहती है कि ये दो लें, क्योंकि अगर हम ये दो लेते हैं तो गवर्नमेंट का खर्चा भी बच जाएगा, राइट? क्योंकि गवर्नमेंट अगर हम नहीं लेंगे तो गवर्नमेंट को देना पड़ेगा ये, तो गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर ज़्यादा होगा। तो गवर्नमेंट चाहती है कि हम ये लें, तो गवर्नमेंट यहाँ पे एक प्रोविजन लेके आती है, हमारे हमें कंपेल करती है, हमें पुश करती है कि लो। तो गवर्नमेंट क्या बोलती है, जितना आप इंश्योरेंस और पेंशन में बन रहे हैं ना, उसके ऊपर टैक्स मत बनिए, उसके ऊपर टैक्स मत बनिए। मतलब क्या, छह लाख में से मेरा पचास हजार रुपये, ठीक है, पचास हजार रुपये मैं इंश्योरेंस और पेंशन में दे रहा हूं, तो मेरे पास अभी कितना हुआ, पांच लाख पचास हजार रुपये का एक्चुअल अमाउंट। इस पे मुझे टैक्स लगेगा, इस पे मुझे टैक्स नहीं लगेगा। मतलब क्या, जब छह लाख पे मैं एक लाख टैक्स बन रहा हूं, मैं मोटा मोटा समझा रहा हूं आपको, ऐसा तो फिगर नहीं आता है। छह लाख में जब एक लाख टैक्स बन रहे हैं तो अभी आप गवर्नमेंट क्या बोली है, अगर जो इंश्योरेंस और पेंशन ऐसे सोशल वेलफेयर या सिक्योरिटी स्कीम्स में जो भी इन्वेस्ट करते हैं तो हम उनको एग्जेम्प्ट करेंगे, आप उसके ऊपर टैक्स मत बनिए, क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि हम ये पूरे फुलफिल करें एट the earliest, ठीक है। तो गवर्नमेंट तो अभी मैं छह लाख पे एक लाख बन रहा था, अभी मेरी ये इंश्योरेंस और पेंशन आने की वजह से इसमें मेरा टोटल इनकम में घाटा हुआ पांच लाख पचास हजार, तो मैं एक लाख क्यों बनूंगा, मैं सत्तर हजार अस्सी हजार बनूंगा, राइट और रॉन्ग? यस। सो एग्जेम्पशन और डिडक्शंस इसलिए दिया जाता है कि हम गवर्नमेंट लोगों को, पीपल को ये बोलना चाहती है कि भाई आप ये पूरे सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स फुलफिल करें। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि गवर्नमेंट इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए या इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के लिए भी गवर्नमेंट क्या करती है, एक स्कीम निकालती है, गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम, महिला saving certificate, sovereign gold bond scheme, ऐसे स्कीम्स निकालती है और बोलती है कि इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे आप तो आपको टैक्स वहां पे डिडक्ट नहीं होगा, ठीक है, आपको हम टैक्स डिडक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि लोग वो स्कीम लें और गवर्नमेंट के पास पैसा है, इंटरनल बोरोइंग्स कहते हैं, क्योंकि हमें ही बेचती है तो हमारे इंडिया से ही पैसा बारो करती है, तो इंटरनल बोरोइंग्स में आता है। सो गवर्नमेंट यहाँ पे इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के लिए, ठीक है, इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ाने के लिए, ठीक है, और यहाँ पे गवर्नमेंट इन्फ्लेशन, बिकॉज हम अगर गवर्नमेंट को बॉन्ड में पैसे देंगे तो हमारे पास पैसे कम रहेंगे हाथ में, तो फिर हम ज़्यादा डिमांड भी नहीं कर सकेंगे इन्फ्लेशन कम करने के लिए, ठीक है। और सोशल सिक्योरिटी वेलफेयर स्कीम्स हम अडॉप्ट करने के लिए एग्जेम्पशन ऐसे डिडक्शन कैटेगरीज लेके आती है गवर्नमेंट, जहां पे अगर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो गवर्नमेंट वहां पे आपको माफ कर देगी वो इनकम पे टैक्स। तो इतना ज्यादा फंडा होता है एग्जेम्पशन डिडक्शंस। आई गेस पूरे यूट्यूब में इतना तो कोई नहीं समझाए होंगे, तो इंपॉर्टेंट है कि स्क्रैच से समझिए। ओके, और ये जो Exemption और Deduction कैटेगरीज जो भी होते हैं, गवर्नमेंट खुद मेंशन करती है कि ये ये चीज़ों पे Exemption मिलेगा, ये ये चीज़ों पे आ, इनको क्या मिलेगा, Deduction मिलेगा। ठीक है, रिमेंबर दिस पॉइंट। Exemption देखो, ट्रैवलिंग अलाउंसेस गवर्नमेंट ने रखा है, आप उसमें थोड़े पैसे कट कर सकते हैं। Interest from tax free bonds, gold monetisation scheme, sovereign gold bond scheme, मैंने थोड़े बहुत यहाँ पे मेंशन किए, बहुत बड़ी लिस्ट होती है, बट समझना गवर्नमेंट के Exemption कैटेगरी से आपको यहाँ पे अगर आप ये चीज़ों में अगर इन्वेस्ट करते हैं, अगर आप आपका पैसा आप ये इनकम ये चीज़ों में लगाते हैं तो आप टैक्स से एग्जेम्प्ट है। यहाँ पे भी आप टैक्स डिडक्ट करा सकते हैं आगे जाके। आप टैक्स एग्जेम्प्ट कर लें तो आपको टैक्स लगेगा नहीं। यहाँ पे क्या होगा, टैक्स डिडक्ट होगा, बाद में आपको रिफंड आएगा, तो Deduction में अगर आप एजुकेशन पे खर्चा करते हैं तो वो पूरा पैसा आप क्लेम कर सकते हैं। अगर आप इंश्योरेंस पे खर्चा करते हैं वो पूरा पैसा आपको क्लेम करते हैं, तो डिडक्ट होके आपको आ जाएगा। सो, थोड़े Exemption कैटेगरी से जिसपे आप जब बनते हैं तब ये पूरे एग्जेम्प्ट, ये पूरों का खर्चा निकाल के बंद देते हैं। यहां पे क्या होता है, इनके ऊपर आप टैक्स बंद देते हैं, बाद में आप उसको रिफंड के तरह ले लेते हैं। ठीक है, तो ये होगी हमारी Exemption एंड Deduction कैटेगरी की दास्तान। ठीक है, आप देख सकते हैं ये है हमारा सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम। ये आपको प्रॉपरली दिख रहा है या नहीं, I am not sure about it. ठीक है, बट बस मैं बताना चाहता हूं कि ये sovereign gold bond scheme Vijaya bank का है। ओके, यहाँ पे एक फीचर मैं बताऊंगा आपको। ठीक है, इसके फीचर्स हम पढ़ेंगे। मैं कैसे भी सीरीज शुरू करने वाला हूँ जो कि गवर्नमेंट स्कीम्स की सीरीज शुरू करने वाला हूँ, तो वहाँ पे हम पढ़ेंगे। यहाँ पे देखिए, ये बॉन्ड में आप जितना भी पैसा इन्वेस्ट करेंगे, वो इन्वेस्ट करने के बाद गवर्नमेंट बॉन्ड में इन्वेस्ट करे तो आपको वो इंटरेस्ट गारंटी करती है ना, तो आपको पैसा आएगा। सो ये सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम में आप जितना भी पैसा इन्वेस्ट करेंगे उससे जितना भी आप कमाएंगे वो टैक्स एग्जेम्प्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? टैक्स एग्जेम्प्ट हो जाएगा। कैपिटल गेन्स, कैपिटल मीन्स आपके पैसे, आपके पैसों के ऊपर आप और पैसे कमा रहे हैं, मतलब आपके पैसे आप ये gold sovereign, sovereign gold bond scheme खरीद रहे हैं, ये स्कीम, ये ख-, ये पैसों से आप खरीद रहे हैं और वही पैसों से आप और पैसे कमा रहे हैं। जो एक्स्ट्रा इनकम आप जो कमा रहे हैं आपके पैसों के ऊपर, क्या उस पर टैक्स लगेगा? मीन्स नहीं लगेगा। यहाँ पे क्या मतलब, क्या आपके कैपिटल, आपके पैसों के ऊपर क्या हुआ है, गेन हुआ है। सो कैपिटल गेन्स हुए हैं। क्या कैपिटल गेन्स के ऊपर टैक्स लगेगा? नहीं लगेगा। तो देखिए, गवर्नमेंट यहाँ पे इन्वेस्टमेंट प्रमोट करना चाह रही है, गवर्नमेंट यहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ प्रमोट करना चाहिए, गवर्नमेंट यहाँ पे उसके रेवेन्यू शॉर्टफॉल्स को प्रमोट करना चाह, चाह रही है, गवर्नमेंट यहाँ पे इन्फ्लेशन कम करना चाह रही है, गवर्नमेंट हमें चाहती है कि हमारे इन्वेस्टमेंट सिक्योर चैनल में रहो, ठीक है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ठीक है, ये पूरे तो चीज़ें आप पढ़ेंगे आगे जाके फॉर श्योर।
बैंकिंग सेक्टर में पढ़ाऊंगा। ये भी देखिए एक बिल होती है गवर्नमेंट की, हमारी तो इंडियन गवर्नमेंट का तो मुझे मिला नहीं तो मैं जमैका गवर्नमेंट का ले लिया। Government of Jamaica treasury bill होती है 5 लाख रुपए की। It is to certify that okay Miss Radha has taken this, uh, bond for a period of 5 years and invested 2 lakh rupees in this. After 5 years she will be paid 10% of the principal amount बोल के ऐसा लिख कर आता है। यहाँ पे हमारे ट्रेजरर की साइन होती है। 5 साल के आपको हर साल इंटरेस्ट आएगा, 5 साल के बाद जाओ 2 लाख का 5 लाख लेके लेके आओ, दैट्स ऑल, ईजीएस्ट वे, ठीक है, right. Thank God we are done with the terminologies chapter. हम आज क्या पढ़े हैं? Assessment tax क्या है, Financial tax क्या है, टैक्स Deduction एट सोर्स क्या है, फॉरगॉटन टैक्स क्या है, Self-assessment tax क्या है, Total tax क्या है, ये पूरे टैक्सेशन टाइप्स पढ़े हैं हम। और उसके बाद में पढ़े हैं Exemption और Deduction का a proper understanding. Okay, now types of taxation system, ठीक है, ये हम कवर करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.